नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel share market analysis में। यहां आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं चार ऐसे स्टॉक्स जिसमें बड़ी गिरावट आ रही है। पहले मैं आपको बाजार का अपडेट दे दूं। मार्केट भी वॉलेटाइल हो रहा है डेफिनेटली और बार-बार ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है, लाल निशान में भी फिसल रहा है। लेकिन आज निफ्टी बैंक आउट परफॉर्म कर रहा है। बीते दिनों का अंडर परफॉर्मर जो है वो आउट परफॉर्म कर रहा है। निफ्टी बैंक में काफी अच्छा मूव आता हुआ दिख रहा है। देखने वाली बात यह जो सबसे ज्यादा परेशान कर रही है, क्या उसमें कुछ है तेजी? एक परसेंट की है एचडीएफसी बैंक में। आईसीआईसीआई बैंक अपने नंबर से पहले एक परसेंट मजबूत है और इसने आज एक अचीवमेंट करा है, वो है सात लाख करोड़ का मार्केट कैप हो गया है आईसीआईसीआई बैंक का। कोटक बैंक के रिजल्ट्स आ चुके हैं और रिजल्ट्स के बाद तीन परसेंट की शानदार तेजी है, तो कोटक बैंक बहुत अच्छा करता हुआ दिख रहा है। और कम, और बैंकों की बात की जाए तो एयू बैंक में अच्छी तेजी आते हुए दिख रही है। अब आ जाता हूं मैं वापस से अपने टॉपिक की तरफ, Stock Alert में। Stock Alert की बात की जाए, अब पहले एक और अपडेट देना चाहूंगा। आज टायर स्टॉक्स में बड़ी तूफानी तेजी है। CEAT, JK tyre, Apollo tyre सब अच्छा कर रहे हैं। सीएट उनतीस सौ रुपए का हो गया है, दस ग्यारह परसेंट ऊपर है आज, तो बहुत अच्छा करते हुए दिख रहे हैं ये स्टॉक्स भी। अब आए अगर टॉप लूजर्स की तरफ तो रिजल्ट स्पेसिफिक एक्शन भरपूर है। पहले तेजस नेटवर्क की तरफ नजर मारते हैं, पांच परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। ये बाजार ऐसा है, अगर रिजल्ट्स अच्छे आ रहे हैं तो ठीक है, रिएक्शन देगा नहीं देगा पता नहीं, लेकिन अगर थोड़ी भी दिक्कत है ना तो पनिश बहुत हैवीली कर रहा है। बाकी तेजस नेटवर्क कंपनी बहुत अच्छी है इन्वेस्टमेंट पर्पज से। अगर आप कंपनी का मुनाफा देखोगे तो पांच करोड़ का मुनाफा, पांच करोड़ का मुनाफा जो है आपका पचास करोड़ के घाटे में बदल गया है। तो ये बड़ा बड़ा कट आता हुआ दिख रहा है और जिसके बाद स्टॉक का प्राइस भी आप साढ़े पांच परसेंट नीचे दिख रहे हो। साल दर साल कंपनी मुनाफे से घाटे में आ गई है। हालांकि रेवेन्यू स्टिल डबल हुआ है, बट उसके बावजूद भी शेयर का प्राइस टूट रहा है और वॉल्यूम्स नहीं आ रहे हैं टूटने में। आप देखो एवरेज वॉल्यूम देख रहा हूं मैं तीन लाख चार लाख का है, आज भी केवल पांच छह लाख ट्रेड हुए हैं। तो मेरा मानना यह है कि टेंशन नहीं लेनी चाहिए आपको इस स्टॉक में। अगर आपकी पोजीशन है तो आप बने रहो इसमें, क्योंकि ये जो गिरावट है ना इसमें कोई पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है। तो मेरे को लगता है बाउंस बैक मारेगा और तेज मारेगा बाउंस बैक। तो तेजस नेटवर्क स्टिल होल्ड करने की राय है इतने खराब के बाद भी, क्योंकि रेवेन्यू स्ट्रॉन्ग ही आया है, प्रॉफिट घट गया है कोई। आ, मैं एक बार डिटेल में जाके ही चेक करता हूँ जब मैं आपके साथ वीडियो बना रहा हूँ, तो <clears throat> कुछ और एक्स्ट्रा चीज़ें मिल जाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा ताकि निवेशकों को समझ में आए। दिसंबर क्वार्टर में 50 करोड़ का घाटा पेश करा है, अदर इनकम 15 परसेंट है, मार्जिन्स में प्रॉब्लम आ गई है। जो मार्जिन्स तीन परसेंट, लगभग तीन चार परसेंट पॉजिटिव थे वो अभी माइनस वन परसेंट हो गए हैं। बाकी तो सब नॉर्मल है। फिर गिरावट क्यों आई है? वो रेवेन्यू जिसमें बढ़ा है, गिरावट क्यों आई है? मार्जिन्स का ये कारण हो सकता है, बाकी कोई कारण मुझे दिख नहीं पा रहा है। तो मैं यही कहूँगा आप बने रहें, वो ज़्यादा बेटर ऑप्शन होगा।
दूसरा स्टॉक है आपका हिंदुस्तान यूनिलीवर, दिग्गज एफएमसीजी कंपनी, खराब नतीजे और खराब प्रदर्शन कंटिन्यू जारी है इस कंपनी का। ये शेयर पूरे मार्केट को अंडर परफॉर्म कर रहा है और इस ये कंपनी ऐसी है ना, आप किसी से भी पूछ लो यही कहेगा बने रहो, होल्ड करो, अच्छी कंपनी है। और मैं भी वही कहने आया हूं आप सभी के साथ, लेकिन पैसा नहीं बन रहा है भैया, पैसा नहीं बन रहा। पूरा बाजार कहां से कहां हो गया, ये चौबीस सौ पच्चीस सौ वाला आज भी चौबीस सौ पच्चीस सौ ही है यार। तो पैसा कब बनेगा वो बताओ आप, तो उसका जवाब देना बहुत ही मुश्किल हो गया है ऐसे में। बट कंपनी ने क्या क्या कहा है वो मैं आपको बता दूं। Company executive says market share gains are likely to come under further pressure due to higher competition. Competition ज्यादा हो रहा है जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है कंपनी को। Company says price growth to be marginally negative if commodity prices remain where they are. जहां पे अभी कमोडिटी के भाव हैं वहीं रहे तो दिक्कत है इनके लिए। Company focused on driving competitive volume growth. Companies rural income growth and winter crop yields key factor determining pace of recovery. Company cautiously optimistic in the near term. Company says with commodity prices remain, uh, benign, competitive in, uh, intensity likely to stay high. Q3 underlining volume growth 2%. Company ex- expect gradual demand recovery to continue. Company के आगे की गाइडेंस भी कुछ खास आ नहीं रही है एक्चुअली में, और रिजल्ट्स तो खराब हैं ही, बट स्टिल सब कुछ नेगेटिव है तो कॉन्ट्रा कॉल लेनी चाहिए। वही मैं आपसे हूँ भाई, क्या करें अब, इस शेयर को बेचने का भी मन नहीं करेगा और लेने की हिम्मत नहीं हो रही है, बट ठीक है होल्ड करना चाहिए, एवरेज भी कर ही लो यार, मैं यही कहूँगा अच्छी क्वालिटी कंपनी को कभी छोड़ना नहीं चाहिए। सीईएससी के नंबर्स खराब थे, चार रुपए का डिविडेंड था, गिर गया आज, खत्म कहानी, इससे ज्यादा कुछ भी नहीं है। पावर स्टॉक है, दोबारा भागेगा। एबॉट इंडिया आज क्यों टूट रहा है कुछ समझ में आ नहीं रहा है, रिजल्ट्स भी नहीं थे आई थिंक, और तीन परसेंट नीचे है, हमारा फेवरेट स्टॉक है, बट अभी तो पच्चीस हज़ार पे तो मैं क्या ही बोलूंगा इसे लेने के लिए। सोलह हज़ार पे पंद्रह हज़ार पे मैंने डिस्कस किया हुआ स्टॉक है मेरा, तो अभी आप इसको डेफिनेटली होल्ड कर सकते हैं। मास्टेक तीन परसेंट नीचे है और मास्टेक के आए थे कल नंबर्स, नंबर्स तो ठीक ठाक ही दिख रहे हैं, कुछ ऐसी खराब चीज़ दिख नहीं रही है। सात रुपये का डिविडेंड भी दिया है कंपनी ने आप सभी के लिए। प्रॉफिट देखेंगे तो 63 करोड़ के सामने 75 करोड़ का आता हुआ दिखा है। रेवेन्यू 760 के सामने 780 करोड़ पे आया है। मार्जिन 16% से बढ़कर 17 करोड़ पे है। कामकाजी मुनाफा 123 करोड़ के सामने 134 करोड़ पे है। तो सब कुछ ठीक था, बट स्टॉक का प्राइस टूट गया, ठीक है, एक्सेप्ट करते हैं, थोड़ी गिरावट होगी तो आप लेने के मौके ढूंढो। तो इन स्टॉक्स में मेरे को नहीं लगता कोई भी ऐसा शेयर है जो आपको बेचना चाहिए या शॉर्ट करके जाना चाहिए। होप आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। Thank you so much for watching this video. Have a great day guys.